अब कैसा दिखेगा हमारा राजस्थान, और राजस्थान के नक्शे में आंतरिक बदलाव के साथ ही उसका हमारे जीवन पर क्या प्रभाव पड़ेगा, और सबसे इंपॉर्टेंट बात, हमारी तैयारी के ऊपर, कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की जो तैयारी है उस पर क्या असर पड़ेगा, क्योंकि अब तो सारी चीजें बदल जाएंगी। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर मैं आपको बताऊं, अभी पूछा जाता था कि राजस्थान के खंडित जिले कौन से हैं, एक एग्जाम्पल के तौर पर बता रहा हूं आपको, तो क्या उत्तर देते थे साहब, अजमेर राजस्थान का खंडित जिला है। बोले क्यों? क्योंकि साहब अजमेर का एक हिस्सा तो यहां तक रह गया, एक दूसरा टुकड़ा यहां पे हो गया, दोनों अलग अलग हैं, एक दूसरे से कोई लिंक नहीं है, तो ये खंडित है। लेकिन अब जब आपसे यह पूछा जाएगा कि राजस्थान का खंडित जिला कौन सा, तो आप उत्तर देंगे ब्यावर, क्योंकि इधर तो ये ब्यावर आ जाएगा। तो ऐसी बहुत सारी चीजों में बदलाव हो जाएगा। राजस्थान की ज्योग्राफी, राजस्थान के art and culture, art and culture रहेगा तो वही, हिस्ट्री रहेगी तो वही, लेकिन ये सब कुछ हुआ तो धरातल पर था, सब कुछ हुआ तो ज्योग्राफी पर था। तो ज्योग्राफी में बदलाव के साथ ही हिस्ट्री के जो फैक्ट्स हैं उनमें चेंजेस आ जाएंगे। सन को छोड़कर, ईयर को छोड़कर, जो स्थान से संबंधित जो चेंजेस हैं, मतलब जो जिले आधारित या संभाग आधारित जो चेंज हैं, वो तो होंगे ही होंगे। तो राजस्थान का संभावित मैप क्या रहेगा, एग्जैक्टली 90% तक मैं आपको बता दूंगा, क्योंकि गवर्नमेंट ने अभी फाइनली तो डिक्लेयर नहीं किया है, लेकिन फिर भी 90-95% हम उसका एक अंदाजा लगा सकते हैं। पूरा डिटेल से आपको बताऊंगा कि अगर जयपुर टूटेगा, अलवर टूटेगा, तो कहां से टूटेगा, किनको मिलाकर नया जिला बनेगा, ये थोड़ी देर में पूरा आपको समझा दूंगा। शुरुआत करेंगे इस इमेज के साथ में। ये एक विधायक जी हैं बालोतरा के। बालोतरा जो अभी तक बाड़मेर जिले में आया करता था, यहां पर इस बाड़मेर जिले में, यहां बालोतरा। अब बालोतरा एक नया जिला बन गया। विधायक जी ने सौगंध खाई थी कि जब तक बालोतरा को मैं नया जिला घोषित नहीं करवा देता ये, तब तक जूते नहीं पहनूंगा, और इन्होंने जूते पहनना छोड़ दिया था। अब बालोतरा जिला बन गया, तो विधायक जी ने वापस से जूते पहने। कोई कार्यकर्ता हैं, इनको ये जूते पहना रहे हैं, और पास में मुख्यमंत्री जी भी हैं जो राजी हो रहे हैं, खुश हो रहे हैं। हालांकि देखो, इतने सारे जिले बनने से ऐसा नहीं है कि केवल पॉजिटिव ही बदलाव आएंगे, बहुत खींचातान भी होगी। एक इमेज के आधार पर आप ये समझ सकते हो। ये देखो, कुछ कुछ स्थानों की स्थिति ऐसी हो जाएगी कि ये है और इसके अगल बगल में बहुत सारी भीड़ है। अब इसको ये नहीं पता इस स्थान को कि ये इससे जाकर मिलेगा, इससे जाकर मिलेगा, इससे जाकर मिलेगा, इससे जाकर मिलेगा, तो कई हिस्सों की स्थिति ऐसी हो जाएगी। हो ही रहा है, विरोध भी हो रहा है कि बीकानेर में जो खाजूवाला है, जो जगह है, बीकानेर की तहसील है ना, बीकानेर, लूणकरणसर, कोलायत, खाजूवाला, पूगल, तो खाजूवाला कह रहे हैं कि साहब हमको जो है अनूपगढ़ के साथ में नहीं जाना, कि श्री गंगानगर में ये हिस्सा जो है यहां पर अनूपगढ़ आता है, अनूपगढ़ को नया जिला घोषित किया। इधर आता है ये खाजूवाला, तो खाजूवाला वाले विरोध कर रहे हैं कि हमको बीकानेर के साथ ही रहना है, अनूपगढ़ में नहीं मिलना। इसी तरह की और भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रही हैं कि जालोर वाला ये जो हिस्सा है यहां पर इसको सांचौर को बनाया नया जिला। तो अब आपके लिए फैक्ट ये और बढ़ गए कि राजस्थान के वे जिले जिनकी सीमा गुजरात के साथ में लगती है, तो अब तक कौन कौन से लगते थे आपके? ये वाला लगता था बांसवाड़ा, डूंगरपुर, इसके अलावा उदयपुर, सिरोही, जालोर और बाड़मेर। अब आपका जालोर भी लगेगा। जालोर तो है ही, क्योंकि जालोर की ये सीमा आप पता नहीं कि सांचौर को जो बनाएंगे वो पूरा ये हिस्सा काटकर बनाएंगे या केवल इतना सा हिस्सा रखते बनाएंगे। अगर इतना हिस्सा काटकर बनाएंगे तब तो सांचौर भी लगेगा और जालोर भी, दो जिले हो गए। और अगर केवल ये लगाएंगे तो ऐसी स्थिति में केवल सांचौर गुजरात के साथ में लगेगा, जालोर गुजरात के साथ में नहीं लगेगा। पुराने फैक्ट्स हो जाएंगे। इसी तरीके से और भी बहुत सारे बदलाव आएंगे कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से। बाकी मैं दूसरे हर पॉइंट ऑफ व्यू से, हर एंगल से आपको समझाऊंगा राजस्थान का मैप, कि पढ़ने वालों के लिए भी काम में आएगा और केवल जो राजस्थान के बारे में नॉलेज लेना चाह रहे हैं उनके लिए भी काम की बात है। आपसे पूछा जाता कौन सा जिला जो है वो आधे प्याले के समान है, आधे चांद के समान सीकर, लेकिन सीकर अब दो हिस्सों में टूटेगा। इधर वाला जो हिस्सा आएगा ये आएगा आपका नीम का थाना, तो नीम का थाना जिला हो गया, और इधर वाला जो रहेगा वो सीकर। और पूरे सीकर को आपका संभाग भी बना दिया, सीकर संभाग, बांसवाड़ा भी संभाग, इसके अलावा आपका पाली भी संभाग। तो अब जो घोषणा की हुई है उसमें तीन तो नए संभाग घोषित हुए हैं। एक तो सीकर, ये नया संभाग बनेगा, इसके अलावा आपका बांसवाड़ा, ये नया संभाग बनेगा, इसके अलावा आपका पाली, तीन नए संभाग हो गए। तो पहले सात थे, सात प्लस तीन, अब दस संभाग हो गए टोटल। जिलों की अगर हम बात करें तो पहले 33 डिस्ट्रिक्ट्स थी, 19 जिले और जुड़ेंगे, 33 में नहीं जुड़ेंगे। उन 33 में कुछ की रीशफलिंग होगी, तो ऐसे 33 प्लस 19 मत करना, 33 प्लस 19 तो बावन होता है, यही होता है ना, 33 प्लस 19 जिले ये बावन, तो बावन जिले नहीं बनेंगे। कुछ की जब रीशफलिंग होगी तो टोटल अब राजस्थान में जिले हो जाएंगे 50। तो तीन तो संभाग, सॉरी तीन संभाग जुड़ने के बाद 10 तो संभाग, और टोटल आपके 50 जिले हो जाएंगे। अब कौन कौन से जिले में कहां कहां पर बदलाव आएगा उसको समझो, वो मैप मैं आपको बता रहा हूं। पूरे राजस्थान के मैप के साथ भी बात करूंगा और पर्टिकुलर उस जिले का जो मैप है उसके साथ भी बात करूंगा, ताकि एक ओवरव्यू आपको मिले कि इधर से ये हिस्से टूटेंगे और इधर से ये हिस्से टूटेंगे। ध्यान देना। शुरुआत राजस्थान की राजधानी जयपुर से करते हैं।
इधर आ जाओ, ये जयपुर है। जयपुर अभी वर्तमान में जिला भी है, संभाग भी है। जयपुर में बहुत सारी तहसीलें हैं, जैसे जमवारामगढ़, कोटपुतली, दूदू, फुलेरा, फागी, शाहपुरा, बस्सी, चाकसू, इसके अलावा आमेर, सांगानेर, सांबर, ये बहुत सारी तहसीलें हैं। अभी जयपुर को जब तोड़ेंगे तो एक तो देखो ये ऊपर वाला जो हिस्सा है ना, ये इसको तोड़ा, इधर आता है आपका कोटपुतली, विराटनगर वाला हिस्सा, शाहपुरा वाला हिस्सा, शाहपुरा को तो इसमें इंक्लूड नहीं करेंगे, लेकिन इधर आता है आपका कोटपुतली और विराटनगर, ये टूटेंगे, जयपुर को तोड़ा। इसके अलावा जयपुर को और भागों में तोड़ा, एक हो गया आपका नॉर्थ, ये नॉर्थ, एक हो गया आपका साउथ, और जयपुर को एक यहां से भी तोड़ा, यहां पर आता है आपका दूदू, जो अभी पंचायत समिति है। ध्यान रखना, दूदू ऐसी जगह जो पंचायत समिति से सीधे उसको जिला बना दिया गया, बहुत बड़ी बात है। तो टोटल जयपुर के कितने हिस्से हुए? चार हिस्से। एक तो ये वाला हिस्सा जिसको हम कोटपुतली बहरोड जिला बोलेंगे। अब कोटपुतली को डिस्ट्रिक्ट क्वार्टर मिलेगा या बहरोड को मिलेगा पता नहीं। अब कुछ स्टूडेंट के दिमाग में आ रहा होगा साहब बहरोड तो जयपुर डिस्ट्रिक्ट में आता ही नहीं, बात सही है, बहरोड अलवर डिस्ट्रिक्ट में आता है। बहरोड, तिजारा, किशनगढ़ बास, अलवर, बानसूर, मुंडावर, रामगढ़, लक्ष्मणगढ़, राजगढ़, थानागाजी, कोट कासिम, कठूमर, रैनी, कुछ एक आध हो सकता है मेरे दिमाग से रह गई हूं, ये सब अलवर की तहसीलें हैं। तो यहां पर अलवर में जो आता है, इधर आता है आपका बहरोड और नीमराणा। हो सकता है नीमराणा को शायद इंक्लूड करें या ना करें, लेकिन समझना, इधर से तो अलवर से लिया आपका एक बहरोड, इधर से लिया आपका कोटपुतली और विराटनगर, इसको मिलाकर बनाएंगे एक जिला। लेकिन अभी इतना मत समझो, अभी केवल यह समझो कि किस जिले को कितने कितने हिस्सों में तोड़ा गया। जयपुर को चार हिस्सों में, ये चार हिस्से मैंने बनाए, ये कोटपुतली विराटनगर वाला, ये वाला जयपुर नॉर्थ, ये वाला जयपुर साउथ और ये वाला हो गया आपका दूदू। जयपुर के मैप से भी अगर आप देखोगे तो जयपुर का मैप ध्यान दो, ये जयपुर का मैप है। ये वाला जो हिस्सा है ना जयपुर का, उत्तरी क्षेत्र का, तो यहां पर कोटपुतली और विराटनगर, इनको तोड़ा। इसके अलावा इसके बगल में देखो मैंने अलवर का भी मैप लगाया। अलवर के मैप में एक तो ये नीमराना वाला हिस्सा में भी हो सकता है इस नीमराना को तोड़कर इसके साथ में इंक्लूड कर दें, ये नीमराना और ये बहरोड। ये भी हो सकता है कि इसके साथ में <clears throat> इस मुंडावर को भी ले लें। खैर मोटा मोटा अभी ये कि नीमराना और बहरोड इनको मिला देंगे और ये देखो एक जिला ये बन गया, ये बन गया जिसमें कोटपुतली है, विराटनगर है, बहरोड है, नीमराना, ये हो सकता है नीमराना हो भी या ना हो, तो एक जिला ये बन गया जिसमें दो एक हिस्से जयपुर से तोड़कर, दो एक हिस्से अलवर से तोड़कर। आ रही है इतनी बात समझ में? जयपुर के बाकी जो हिस्से तोड़े, एक नॉर्थ तो यहां से ये नॉर्थ वाला हिस्सा हो गया। मतलब जो लोग चोमू में, आमेर में, शाहपुरा में, जमवा रामगढ़ में रह रहे हैं तो वो जयपुर नॉर्थ में आएंगे। इसके अलावा ये वाला जो हिस्सा तोड़ा है ये, ये जयपुर साउथ, तो मतलब फागी, चाकसू, बस्सी, सांगानेर, ये जयपुर में आएंगे। एक वाला ये जो हिस्सा तोड़ा है इधर, ये, ये आता है आपका दूदू, जो पंचायत समिति से सीधे जिला बनाया है, तो ये चौथा जिला है। अब इसमें दिक्कत क्या है, देखो एक तो दूदू तो है पंचायत समिति और बगरू वो नगर पालिका है, तो बगरू एक हिसाब से दूदू से बड़ा है। अब बगरू को या तो दूदू में मिलाएंगे या जयपुर में मिलाएंगे। बगरू वाले इस बात का विरोध कर रहे हैं, वो कह रहे हैं कि हमको दूदू में नहीं मिलना, हमारे पास में जयपुर डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर हमारे ज्यादा निकट है दूदू की बजाय, तो वहां पर उनका विरोध चालू हो गया। अब ये देखो गवर्नमेंट क्या तय करती है कि बगरू को दूदू में मिलाती है या जयपुर में मिलाती है, ये बात की बात है। ये इतना समझ में आया आपको कि जयपुर के किस तरीके से टुकड़े होंगे। फिर अब ध्यान दो, अलवर, ये जो अलवर है यहां से इसको तोड़ा, ये बनाया आपका खैरथल, ये खैरथल, यहां पर भी विरोध चालू हो गया। भिवाड़ी वाले ये कह रहे हैं कि आपने खैरथल को जिला बनाया तो भिवाड़ी को क्यों नहीं बनाया, भिवाड़ी को भी बनाना चाहिए था। तो यहां पर भिवाड़ी को जिला बनाने को लेकर विरोध चालू हो गया। अब हो सकता है कि इन फ्यूचर ये विरोध लंबा चलता रहे और बाद में फिर वहां के विधायक भी ऐसे सौगंध खाएं जैसे बालोतरा के विधायक ने ये सौगंध खाई थी कि जब तक हमारे जिले का निर्माण नहीं हो जाता जूते पहनना छोड़ देंगे। तो हो सकता है ये वाले भी कुछ ना कुछ ऐसी सौगंध, अब एक भाई नई, एक नई चीज तो दे दी ना, अब एक विवाद का नया बीज तो यहाँ पे पड़ गया। भिवाड़ी वाले जो है अब संघर्ष करते रहेंगे, हमको भी एक नया जिला बनाओ। इतनी बात आई समझ में। जयपुर से चार, एक तो कौन सा जयपुर नॉर्थ, साउथ, दूदू और इसके अलावा कोटपुतली और आपका विराटनगर। इसके अलावा अलवर वाला जो बहरोड वाला जो क्षेत्र है वो आपके अलवर से लेंगे। इसके अतिरिक्त अलवर को तोड़कर बनाया खैरथल। और ध्यान दो, यह है सीकर। सीकर आधे चांद के समान है या प्याले के समान है। अब इसको तोड़ दिया, दो हिस्से हो गए सीकर के। एक तो हो गया आपका सीकर वाला जो है, इसके अलावा एक हो गया आपका नीम का थाना, ये नीम का थाना हो गया, ये हो गया। इसके अलावा आओगे तो देखो भरतपुर, भरतपुर को तोड़ा, ये ऊपर वाला हिस्सा है ना, अभी देखो ऐसा लग रहा है ना भरतपुर जैसे कोई गिलहरी बैठी है, कुछ खा रही है इस तरीके से, तो इसकी शेप में भी बदलाव हो गया। ये ऊपर वाला हिस्सा ये तोड़ दिया भरतपुर का और इसको बना दिया डीग। अब डीग वाले तो राजी हैं, लेकिन इस क्षेत्र के कुछ ऐसे लोग हैं जो ये चाहते हैं कि हमको डीग में इंक्लूड नहीं होना, हमको तो भरतपुर में ही रहना है। आगे बढ़ो थोड़ा सा, ये सवाई माधोपुर है, सवाई माधोपुर को तोड़ा, ये जो ऊपर ऊपर वाला हिस्सा है ना, ये ये गंगापुर सिटी, गंगापुर सिटी। इसके अलावा आगे आओ, ये है आपका अजमेर। अब समझना, अभी तो अजमेर ये पूरा डिस्ट्रिक्ट है और संभाग भी है अजमेर, ये वाला, ये। इसके अतिरिक्त अजमेर का एक हिस्सा ऐसा है जो इसके मेन भाग से टच नहीं है, दूर है, ये वाला, जो किसको टच करता है? राजसमंद को, पाली को, इन दो हिस्सों को टच करता है। ये भी है किसका? अजमेर का हिस्सा, लेकिन अब नहीं, अब ये टूट गया। ये वाला जो हिस्सा है इसको बनाया ब्यावर, ये वाला, ये ब्यावर हो गया। इसके अलावा ये वाला जो हिस्सा है ये हो गया आपका केकड़ी। तो अजमेर को तोड़कर दो जिले बने, एक तो अजमेर का शेष रहा हुआ भाग ये रह जाएगा, इसके अलावा एक ब्यावर बना दिया, एक केकड़ी बना दिया। अब आपके देखो जीके रिलेटेड क्वेश्चन में भी ये बदलाव आएगा कि राजस्थान के खंडित जिले बताओ कौन से हैं, तो एक तो चित्तौड़ है ही, क्योंकि चित्तौड़ में तो कोई बदलाव हुआ ही नहीं, चित्तौड़ खंडित है, एक हिस्सा तो ये हो गया चित्तौड़ का, एक हिस्सा ये हो गया। लेकिन यहां पर अजमेर में बदलाव आया और ये वाला जो हिस्सा है ये अब चला गया ब्यावर में। तो राजस्थान के दो खंडित जिले हैं, एक चित्तौड़ और एक ब्यावर। क्लियर? इधर देखो, ये है आपका भीलवाड़ा, भीलवाड़ा को भी तोड़ा और भीलवाड़ा को तोड़कर यहां से ये हिस्सा बना दिया आपका शाहपुरा, ये। अब ये वाला जो शेडो एरिया आपको दिख रहा है ना कि एक तो ये शाहपुरा वाला हो गया, इसके अलावा ये केकड़ी वाला हो गया, ये कलर चेंज कर लेते हैं, ये केकड़ी का हो गया और इसके नीचे शाहपुरा का हो गया। अब यहां पर जो लोग होंगे ना इस बॉर्डर वाले हिस्से में दोनों के, उनमें खींचतान है कि केकड़ी में जाकर मिलना है या शाहपुरा में जाकर मिलना है। इसीलिए मैंने <laughs> ये आपको ये इमेज दिखाई थी, ये वाली इसीलिए दिखाई थी कि कई जने अभी ऐसे खींचतान में रहेंगे कि <laughs> मिलना किस साइड में है। तो कोई क्षेत्र वाले बुरा मत मानना, मैं आपको नहीं कह रहा हूं, मैं इसीलिए इसके ऊपर किसी का नाम नहीं लिख रहा हूं, मैं एक जनरल स्थिति बता रहा हूं कि कई क्षेत्रों के लिए ऐसी स्थिति हो जाएगी कि अठीने जावाक, अठीने जावाक, अठीने जावाक, अठीने जावाक, किस ओर हमको जाना है। आगे बढ़ो तो अजमेर बांट लिया, भीलवाड़ा बांट लिया, उदयपुर आ जाओ। उदयपुर वाला हिस्सा ये वाला आपका, ये ये बन जाएगा अब आपका सलूम्बर, चुंडावतों का क्षेत्र। मेवाड़ में, मेवाड़ के महाराणा के बाद मुख्य प्रभाव चुंडावतों का होता था। इसके अलावा हरावल दस्ते में सबसे आगे रहते थे। सोलह जो ठिकाने होते थे मेवाड़ के प्रथम श्रेणी के, उसमें चार चुंडावतों के थे, आमेट, बेगू, सलूम्बर, देवगढ़। तो ये अब सलूम्बर, अब सलूम्बर एक जिला हो जाएगा। और अगर हम आगे बढ़ें तो इधर आपका राजसमंद, पाली छोड़ दो, ये जालोर, ये जालोर, ये जालोर का हिस्सा ये नीचे तोड़ के इसको बना दिया सांचौर। अब इसमें भी खींचतान चालू हो गई। खींचतान ये कि जो भीनमाल वाले हैं, देखो जालोर का मैप देखो, भीनमाल वाले कह रहे हैं कि हमको सांचौर में नहीं मिलना, कहां गए, ये देखो, ये है ना भीनमाल वाले, ये कह रहे हैं सांचौर में नहीं मिलना, इधर नहीं मिलना, हमारे पास में जालोर ज्यादा हमारे निकट है, हमको जालोर में ही रहना है। तो अब जहां पर सांचौर वाले राजी हैं कि जिला बन गया, वहां पर भीनमाल वाले इस बात का विरोध कर रहे हैं कि हमको सांचौर में मत मिला देना, हमको तो जालोर में ही रहना है। तो ये विवाद की स्थिति भी वहां पर चालू हो गई। इसके अलावा अब देखो, मैंने आपको स्टार्टिंग में भी ये बात बताई थी कि अगर मान लो ये सांचौर पूरा लाइन यहां से यहां तक होती है, तब तो जालोर की सीमा गुजरात के साथ में नहीं लगेगी, आपके फैक्ट्स में भी बदलाव आ जाएंगे। आपसे पूछा जाएगा राजस्थान के वे जिले जिनकी सीमा गुजरात के साथ में लगती है, तो पहले वाले जो हैं वो तो हैं ही, जालोर की बजाय सांचौर हो जाएगा जिला। और अगर इस सांचौर को इस हिसाब से तोड़ते हैं, यों ऐसे थोड़ी सी इस तरीके से तोड़ते हैं, तो फिर दो जिले हो जाएंगे। जालोर की सीमा, जालोर का ये हिस्सा भी गुजरात से लगेगा और इसके अलावा सांचौर वाला ये हिस्सा गुजरात से लगेगा ही लगेगा। बाड़मेर की हम बात करें तो बालोतरा, बालोतरा तो वैसे भी हम जानते हैं कि लूणी नदी जब जाती है तो बालोतरा स्थान पर लूणी नदी का जो पार्ट है, जो गहराई है, वो गहराई कम होती है और उसकी चौड़ाई ज्यादा फैल जाती है। इसीलिए जब पीछे से पानी आता है अजमेर की तरफ से, नाग पहाड़ से, तो वहां पर बालोतरा में कम गहराई होने की वजह से आसपास के क्षेत्र में फैल जाता है, इसीलिए बालोतरा में बाढ़ आती है। तो अब इस बालोतरा को भी यहां पर तोड़ दिया और इस बालोतरा को नया जिला बना दिया। और बालोतरा वाले खुश हैं क्योंकि बालोतरा वाले वास्तव में चाहते थे नया जिला बने। वहां के विधायक साहब तो सौगंधी ले ली थी, मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में बताया, एक ही हो गया। जोधपुर की हम बात करें, जोधपुर के तीन टुकड़े हो गए। अब एक तो ये हो गया आपका फलोदी, ये फलोदी। इसके अलावा जोधपुर को ईस्ट और वेस्ट में तोड़ दिया, पूरब और पश्चिम में। तो एक ये हो गया आपके, ये हो गया जोधपुर ईस्ट, एक हो गया आपका जोधपुर वेस्ट। तो जोधपुर के तीन टुकड़े, एक फलोदी वाला, एक ईस्ट वाला, एक वेस्ट वाला। अब आप खुद विचार करो कि फलोदी से रिलेटेड जितने भी फैक्ट्स थे या जितनी जानकारियां थी, अभी तक आप जोधपुर जिला बोलते थे, अब आप क्या बोलोगे, फलोदी जिला। तो बदलाव आ जाएगा ना उन सारे फैक्ट्स में। ऑब्वियसली राजस्थान जीके से रिलेटेड जितने भी आपके डाटा हैं, सन को छोड़कर, ईयर को छोड़कर, स्थान से संबंधित, भूगोल से संबंधित, वो सारे बदलने वाले हैं। चेंज तो होगा ही होगा, आपको अपडेट भी रहना पड़ेगा। अब सबसे ज्यादा दिक्कत उन स्टूडेंट्स के लिए होगी जिनकी हाल ही में कुछ परीक्षा होने वाली है साल छह महीने में, क्योंकि उनको अब इस सब बातों पर अपडेट होना पड़ेगा। और आगे बढ़ो, नागौर है, नागौर को भी दो हिस्सों में ये तोड़ दिया। इधर आ गया आपका डीडवाना और कुचामन सिटी। अब देखो इनमें इस बात का विरोध है, डीडवाना और कुचामन वालों में। डीडवाना चाहते हैं कि हम जिला बने, कुचामन वाले चाहते हैं कि हम जिला बने। अब देखो दोनों में से कौन जिला बनता है, खींचतान हो गई। ठीक वैसी खींचतान जैसे यहां पर अलवर में ये वाला जो हिस्सा मिलाकर बताया ना, अलवर का ये बहरोड, और जयपुर से ये जो हिस्सा लिया आपका कोटपुतली, ये वाला, कोटपुतली और विराटनगर, ये तो कोटपुतली वाले चाहते हैं कि हमको जिला बनाओ, बहरोड वाले चाहते हैं कि हमको जिला बनाओ, तो वहां पर भी खींचतान चालू हो गई। हो सकता है या तो दोनों में से किसी एक जगह पर जिला बना दें, या ये ये भी हो सकता है कि वहां पर एक जगह है जिसको पहले जहां पर सोता नदी बहा करती थी, अलवर की कुछ नदियां हैं, अब अलवर नहीं पहले वाला अलवर, तो अलवर की कुछ नदियां थी उसमें सोता नदी भी थी, तो हो सकता है कि दोनों इस बात पर एग्री कर जाएं कि ना कोटपुतली ना बहरोड, सोता जहां से नदी बहती थी वहां पर बना दो, जिला हेडक्वार्टर वहां पर बना दो। आगे आओ, श्री गंगानगर। देखो श्री गंगानगर का जो डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर है वो दूर पड़ता था, अनूपगढ़ को तोड़ दिया, ये अनूपगढ़ इधर आता है और अनूपगढ़ एक नया जिला बना दिया। अनूपगढ़ को जिला बनाने के साथ ही जो बीकानेर में जगह आती है खाजूवाला, बीकानेर की तहसील, ये यहां से लगती है, इन्होंने विरोध करना शुरू कर दिया क्योंकि अब इस खाजूवाला को इस अनूपगढ़ में मिलाएंगे और ये कह रहे हैं कि अनूपगढ़ को कोई इतना ज्यादा हिस्टोरिकली जानते नहीं है, विश्व के ज्योग्राफी मैप पर, ज्योग्राफिकल मैप पर बीकानेर की पहचान है, अनूपगढ़ को कोई नहीं जानता, हमको अनूपगढ़ में नहीं जाना, हमको बीकानेर के साथ ही रहना है। देखो मैंने मैप लिया है इसका, ये आपका, ये देखो ये श्री गंगानगर का मैप है, ये अनूपगढ़ वाला हिस्सा है, इसको तोड़ेंगे तो घड़साना जहां पर किसान आंदोलन हुआ था, गोलीकांड भी हुआ था। इसके अलावा देखो ये नीचे बीकानेर है, तो बीकानेर का ये वाला हिस्सा है ना जो ये खाजू वाला, अब हो सकता है इसमें पूगल को लें या ना लें, हो सकता है कि ये छत्रगढ़ को लें या ना लें, लेकिन इस खाजू वाला को इसमें इंक्लूड करेंगे। खाजू वाले इस बात के, मतलब इस क्षेत्र के जो लोग हैं खाजू वाला क्षेत्र के, वो इस बात का विरोध कर रहे हैं कि हमको अनूपगढ़ में नहीं जाना, हमको बीकानेर के साथ में रहना है। तो कितना डिस्ट्रीब्यूशन हुआ देखो, जयपुर में टोटल चार हिस्से, सीकर में एक हिस्सा नीम का थाना, अलवर में आपका खैरथल, भरतपुर में आपका डीग, सवाई माधोपुर में आपका गंगापुर सिटी, अजमेर के आपके दो हिस्से तोड़े, ब्यावर और केकड़ी, अजमेर के दो, भीलवाड़ा में आपका शाहपुरा मतलब एक हिस्सा, उदयपुर में आपका एक सलूम्बर, इसके अलावा आपका जालोर में आपका एक सांचौर, बाड़मेर में आपका बालोतरा, इसके अलावा जोधपुर के आपके अब तीन हिस्से हो गए, फलोदी, ईस्ट और वेस्ट, ये तीन हिस्से, और श्री गंगानगर का एक हो गया अनूपगढ़। टोटल अगर हम देखें इसको तो चार और एक पाँच और एक छः और एक सात आठ नौ दस, एक एक ग्यारह, एक एक बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, एक अठारह और एक कौन सा रह गया, ये नागौर वाला, एक ये नागौर का उन्नीस। तो टोटल अब राजस्थान के जिले हो जाएंगे आपके पचास। वो वाला कॉन्सेप्ट मत लगाना कि साहब तैंतीस और उन्नीस पचास नहीं बावन होते हैं, कुछ की रीशफलिंग होगी इसलिए टोटल हो जाएंगे आपके पचास। लेकिन संभाग ये टोटल हो जाएंगे आपके पहले सात और अब तीन दस। लास्ट जो संभाग बना था चार जून दो हज़ार पाँच को भरतपुर बना था। भरतपुर, सवाई माधोपुर, धौलपुर, करौली, ये चार जिले लिए थे उसमें। और जिले की अगर हम बात करें तो छब्बीसवां जिला बना था आपका अजमेर एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को, ये वाला देखो अब तक का जो रहा, थोड़ा सा इसको भी ध्यान रखना, अजमेर छब्बीसवां जिला। सातवां संविधान संशोधन किया गया था एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को और ये छब्बीसवां जिला बना था। सत्ताईसवां जो जिला बना था वो बना था धौलपुर पंद्रह अप्रैल उन्नीस सौ बयासी को, ये धौलपुर सत्ताईसवां। इसके बाद अट्ठाईस, उनतीस और तीस ये तीन जिले एक ही तारीख को बने थे दस अप्रैल उन्नीस सौ इक्यानवे को। कौन से? अट्ठाईसवां, उनतीसवां और तीसवां। बारह, दौसा और राजसमंद। बारह अट्ठाईसवां, दौसा उनतीसवां, राजसमंद तीसवां, ये बारह अट्ठाईस, दौसा उनतीस, राजसमंद तीसवां। इकतीसवां जिला बना था आपका हनुमानगढ़ बारह जुलाई उन्नीस सौ चौरानवे को, ये हनुमानगढ़ इकतीसवां बारह जुलाई उन्नीस सौ चौरानवे को। फिर आपका बत्तीसवां जिला बना था करौली, ये आपका उन्नीस जुलाई उन्नीस सौ सतानवे को, ये करौली, ये वाला बत्तीसवां। और तैंतीसवां जिला बना था प्रतापगढ़ छब्बीस जनवरी दो हज़ार आठ को। प्रतापगढ़ के कुछ हिस्से लिए थे चित्तौड़ से, कुछ हिस्से लिए थे उदयपुर से, कुछ हिस्से लिए थे बांसवाड़ा से। ये ये वाला, ये प्रतापगढ़, ये तैंतीसवां छब्बीस जनवरी दो हज़ार आठ को। ये बांसवाड़ा से लिया था कुछ हिस्सा, पीपल खूंट वगैरह। उदयपुर से लिया था इधर का हिस्सा धरियावाद, और छोटी सादड़ी और प्रतापगढ़, ये दोनों हिस्से लिए थे चित्तौड़ से, और इसको मिलाकर एक जिला बनाया था जिसको प्रतापगढ़ कहा गया। तो तैंतीस जिले तो ये थे, उन्नीस जिले और हो गए। अब फाइनल गवर्नमेंट का एक बार मैप आ जाने दो, लेकिन मोटा मोटा जो अभी मैंने आपको बताया नाइन्टी परसेंट ऐसा ही रहेगा, लेकिन फिर भी एक बार फाइनल मैप आ जाने दो, उसके बाद और एक वीडियो बना देंगे। थैंक यू, जय हिंद।